दोस्तों, पिछले ट्यूटोरियल में हमने देखा था कि कैसे हम मेन्यू क्रिएट कर सकते हैं और मेन्यू अरेंज कर सकते हैं और मेन्यू में कैसे आइटम्स ऐड कर सकते हैं। इस ट्यूटोरियल में हम थीम से रिलेटेड दूसरे सेटिंग्स देखेंगे। और अभी तक मैं जो आपको सेटिंग्स बता रहा हूँ वो कॉमन सेटिंग्स हैं जो किसी भी थीम पे आपको मिल जाएंगे। इस कॉमन सेटिंग्स कंप्लीट होने के बाद हम कुछ थीम स्पेसिफिक सेटिंग देखेंगे, यानी कि ऐसे सेटिंग्स देखेंगे जो सिर्फ थीम के साथ आते हैं, यानी कि आप कोई थीम इंस्टॉल करेंगे तो उसके साथ आपको कुछ सेटिंग्स मिलेंगी। लेकिन अभी पहले मैं कॉमन सेटिंग्स, ऐसी सेटिंग्स जो कि पहले से हैं, मैं वो आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। तो अब हम सीखने जा रहे हैं कस्टमाइज़ ऑप्शन। जैसे ही आप एडमिन पैनल पर लॉगिन करते हैं, अपीयरेंस पे आते हैं, तो अपीयरेंस के बाद थीम्स के नीचे कस्टमाइज़ का ऑप्शन होता है। कस्टमाइज़ ऑप्शन से आप एक्टिवेटेड थीम को कस्टमाइज़ कर सकते हैं और यही काम आप उस थीम पे जो एक्टिवेट है उस पे माउस अगर ले जाएंगे तो आपको कस्टमाइज़ का बटन मिलेगा, आप उस पर क्लिक करके भी यही काम कर सकते हैं। तो अगर मैं इस ब्लू बटन जो कस्टमाइज़ यहाँ पे लिखा हुआ है अगर उस पर क्लिक करूँ तो वो भी मुझे उसी ऑप्शन पर ले जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब देखते हैं कस्टमाइज़ में हमारे पास क्या-क्या ऑप्शन है। मैं कस्टमाइज़ पे क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे कि हमारे पास लेफ़्ट हैंड साइड में कुछ मेन्यूज़ हैं और राइट हैंड साइड में हमारा website है। तो ये एक ऐसा ऑप्शन है जहाँ पर हम website पे चेंजेस लाइव कर सकते हैं और लाइव उसका इम्पैक्ट देख सकते हैं कि हमारे website पे क्या चेंजेस हुए हैं। और जो ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल रहे हैं वो आपको थीम के मेन्यू में भी मिल जाएंगे और कुछ अलग से ऑप्शन भी मिल सकते हैं जो कि इस थीम के स्पेसिफिक हो, यानी कि इस थीम के लिए हो जो इस थीम के साथ इंस्टॉल हुआ था। तो हो सकता है कि जितनी बार आप थीम चेंज करें उतनी बार यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड साइड में ऑप्शंस आ रहे हैं वो चेंज होता जाए। तो हमारे पास जो सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर वो है एक्टिव थीम वांटेज, यानी थीम का नाम। आप यहीं से चेंज पे क्लिक करके थीम चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास ऑप्शन है साइट आइडेंटिटी का। अगर मैं उस पर क्लिक करता हूँ तो मेरे सामने आता है साइट का टाइटल और टैगलाइन, जो मैं यहाँ से चेंज करूँगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम एक वेब डिज़ाइनिंग और डेवलपमेंट कंपनी के लिए website बना रहे हैं, तो मैं साइट का टाइटल उस कंपनी के नाम पे करता हूँ जो कि है फोर स्कोर। फोर स्कोर एक फिक्शियस कंपनी, कोई एक्चुअल कंपनी नहीं है, तो मैं इस फिक्शियस कंपनी यानी कि काल्पनिक कंपनी का website बना रहा हूँ। आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने यहाँ पर टाइटल चेंज किया, आप देख सकते हैं website पे वो रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो एक अच्छा तरीका है कि आप अगर कोई चेंजेस करना चाहते हैं और लाइव अपनी website देखना चाहते हैं तो आप कस्टमाइज़ में जाके वो कर सकते हैं। और मैं टैगलाइन इसका चेंज कर देता हूँ, मैं टैगलाइन लिखता हूँ इसका टैगलाइन बेसिकली में एक पंच लाइन होता है, आप चाहें तो इसे रख सकते हैं या फिर ब्लैंक छोड़ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर साइट टाइटल और टैगलाइन चेंज कर दिया है। अब इस चेंज को सेव करने के लिए मैं यहाँ टॉप पे जो बटन है सेव पब्लिश का, मैं उस पर क्लिक करूँगा। तो अब मैंने जो भी चेंजेस किए हैं वो यहाँ पर परमानेंट हो गया है। अब मैं इस मेन्यू से वापस जाने के लिए जो यहाँ पर बैक एरो बटन है मैं उस पर क्लिक करूँगा। अब हम अगला मेन्यू देखते हैं। इसके बाद हमारे पास ऑप्शन है मेन्यूज़ का। ये वही ऑप्शन है जो हमने पहले देखा था, इस ट्यूटोरियल से पहले देखा था, जो कि हमें थीम्स के नीचे मिला था। आप मेन्यूज़ यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं। तो हमारे पास जो मेन मेन्यू हमने क्रिएट करा था, मैं उस पर अगर क्लिक करूँ, आप देख सकते हैं हमारे पास मेन मेन्यू का ऑप्शन है। अगर मैं उस पर क्लिक करूँ तो मैं यहाँ से जो भी मेन्यूज़ हमने बनाए थे, आप देख सकते हैं जो हमने मेन्यूज़ बनाए थे वो यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ से भी हम वो मेन्यूज़ चेंज कर सकते हैं या फिर एक नया मेन्यू यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैं वापस जाता हूँ और आप देख सकते हैं हमारे हमारे पास यहाँ पर मैनेज लोकेशन का भी ऑप्शन है। मैं यहाँ पर मैनेज लोकेशन पे क्लिक करके मेन्यू का लोकेशन भी मैनेज कर सकता हूँ। तो ये बिल्कुल मेन्यू के ऑप्शन की तरह ही है, बस डिफरेंस ये है कि हम यहाँ पे लाइव चेंजेस को website पे देख सकते हैं। कस्टमाइज़ के थ्रू अगर हम ये करते हैं तो ये चेंजेस लाइव देख सकते हैं। तो फिर मैं वापस बैक जाता हूँ, बैक एरो पे क्लिक करके। मेन्यूज़ के बाद ऑप्शन है विजिट्स का। विजिट्स प्लगइन्स की तरह एक सॉफ्टवेयर है जो आपकी website में फंक्शनैलिटी ऐड करते हैं। विजिट्स कई बार थीम के साथ भी इंस्टॉल होते हैं और कई बार प्लगइन के साथ भी इंस्टॉल होते हैं। अगर आपको कोई फंक्शनैलिटी लानी है अपनी website पे तो आप विजिट्स के ज़रिए भी ला सकते हैं। विजिट्स की खासियत ये है कि ये साइड बार्स में डाले जा सकते हैं, यानी कि हमारे website में अगर कोई साइड बार है राइट हैंड साइड पे या फिर लेफ्ट हैंड साइड पे, हम यहाँ डाल सकते हैं, आ, या फिर हम फुटर में डाल सकते हैं या फिर हम हेडर में डाल सकते हैं। तो आप इस website के अलग अलग लोकेशन पे विजिट्स डाल सकते हैं, सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं। आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको ये विजिट कहाँ रखना है, यानी कि ये विजिट कहाँ दिखाना है। विजिट्स मैं अगले ट्यूटोरियल में कवर करूँगा, फिलहाल हम सिर्फ कस्टमाइज के ऑप्शंस देखते हैं। इसके बाद लास्ट ऑप्शन है स्टैटिक फ्रंट पेज का। ये ऑप्शन आप सेटिंग्स में जाकर के भी चेंज कर सकते हैं। कस्टमाइज अलग अलग ऑप्शन का कलेक्शन है जो कि हमें थीम को कस्टमाइज़ करने में हेल्प करता है। तो ये सारे मेन्यूज़ हमें अलग अलग जगहों में मिल सकते हैं और कुछ मेन्यूज़ हमें सिर्फ यहीं मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं ये ऑप्शन मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर आप स्टैटिक पेज चाहते हैं तो आप स्टैटिक पेज रख सकते हैं, अगर आप your post चाहते हैं तो वो पेज यहाँ रख सकते हैं। जैसे अगर मैं इसको स्टैटिक पेज पे क्लिक कर दूँ तो हमारे पास यहाँ पे स्टैटिक पेज का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि हम कोई एक स्टैटिक पेज यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर मैं वापस इसे your latest post पे कर दूँ तो हम लेटेस्ट पोस्ट पे इसको सेटअप कर सकते हैं, यानी कि ब्लॉग पे इसको सेटअप कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं ये चेंजेस यहाँ नहीं करूँगा और मैं बैक जाऊँगा।
कस्टमाइज से बाहर निकलने के लिए टॉप लेफ्ट हैंड साइड में जो ये क्रॉस का बटन है, हम उस पर क्लिक करेंगे। तो ये था ऑप्शन कस्टमाइज़ का। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि कस्टमाइज़ के अंदर जो ऑप्शन मैंने दिखाए वो अलग अलग थीम के लिए अलग अलग हो सकते हैं, क्योंकि कई बार थीम्स के अपने भी ऑप्शंस कस्टमाइज़ में आते हैं। तो अगर आपने कोई और थीम एक्टिवेट किया है और आपको कुछ और ऑप्शंस दिख रहे हैं तो घबराइए नहीं, उसको जाके टेस्ट कीजिए और चेक कीजिए कि वो है क्या और करता क्या है। और जो भी आप चेंजेस करेंगे वो आपको लाइव वेबसाइट पे दिख जाएँगे, तो आपको पता चल जाएगा वो करता क्या है। तो मैं एक बार दोबारा बोलूँगा कि आप एक्सपेरिमेंट करें, कोई और थीम एक्टिवेट करें और उसके कस्टमाइज़ के मेन्यू में जाके उसे कस्टमाइज़ करें।